एक तरफ डीजल पेट्रोल की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं, दूसरी तरफ गैस सिलेंडर के दाम लोगों को परेशान कर रहे हैं और इसके साथ ही साथ जो सबसे बड़ी परेशानी अब लोगों के सामने आ रही है वो है सब्जियों के दाम। इस वक्त प्याज, टमाटर जैसी सब्जियां काफ़ी महंगी हो चुकी हैं। प्याज क्योंकि नवरात्र में लोग बहुत ज़्यादा खरीद नहीं रहे हैं, लेकिन टमाटर जो है, टमाटर लोगों को रुला रहा है। टमाटर की कीमतें बढ़ गई हैं पहले से। क्या है कीमतें, कारण क्या दुकानदार बता रहे हैं, ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। भैया, टमाटर कितना महंगा हुआ है, क्या दाम है अभी?
टमाटर बीस रुपए महंगा हुआ किलो पे,
अच्छा, अभी कितना दाम हो गया?
सत्तर रुपए किलो, सत्तर।
सत्तर रुपए। अच्छा, ये बताइए, प्याज भी इस तरह से महंगा है, कुछ कारण आपको पता चल रहा है कि क्यों टमाटर इतना महंगा हुआ?
प्याज भी महंगा है, पीछे माल नहीं है, खेतों में माल नहीं है,
अच्छा, तो ये बताइए, फिर तो आपकी दुकानदारी जो है उस पर भी असर पड़ा होगा।
बहुत असर है, आधा बिक रहा है,
लोग आ रहे हैं टमाटर उस तरह से खरीदने के लिए जितना खरीदते
कम आ रहे हैं, कम आ रहे हैं।
तो देखिए, लोग कम आ रहे हैं क्योंकि काफ़ी असर हुआ है लोगों के इकोनॉमी पे, क्योंकि सीधी सी बात है कि एक तरफ प्याज, दूसरी तरफ टमाटर और कुछ और सब्जियां भी हैं जो महंगी हुई हैं। आप देखिए यहाँ पे गोभी भी है। भैया, गोभी महंगा हुआ है पहले से? हाँ, अब हुआ है।
अब हुआ है
कितने का मिल रहा है गोभी?
तीन सौ का,
अच्छा, किलो के हिसाब से बताइए।
साठ रुपए किलो।
साठ रुपए किलो हो गया गोभी।
हाँ,
लोग पहले से जितना ही खरीद रहे हैं या फिर कम हो गया?
कम हो गया।
देखिए, लोग जो है वो अब सब्जियां भी कम खरीद रहे हैं। यहाँ हम इस वक्त मौजूद हैं ओखला मंडी में। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सब्जियों के ठेले लगे हुए हैं, सारी चीज़ें हैं, लेकिन लोग जो हैं वो अब पहले की तरह एक मुश्त नहीं खरीद पा रहे हैं क्योंकि कीमतें लगातार आसमान छू रही हैं सब्जियों के, हर चीज़ों के। भैया ये बताइए, पहले से जो है खरीदारी कम हो रही है?
कम हो रही है इस टाइम।
अच्छा,
हाँ, महंगाई की वजह से।
काफ़ी महंगी हो गई सारी सब्जियाँ।
जी जी जी।
सबसे ज़्यादा किन सब्जियों की कीमतें बढ़ी हैं सबसे ज़्यादा?
टमाटर, प्याज सब में ज़्यादा।
शिमला मिर्च कितने हुआ है भैया?
एक सौ बीस रुपये किलो है
तब तो लोग आ ही नहीं रहे होंगे उसको खरीदने।
शिमला नहीं बिक रही है,
तो जो माल एक तो आ नहीं रहा, जो आ रहा है वो भी खराब हो जा रहा है,
खराब हो रहा माल।
तो देखिए कि स्थिति ये है कि माल की कमी है, जैसा कि यहाँ पे दुकानदार बता रहे हैं, लेकिन जो इनके पास स्टॉक में भी है वो भी पड़े पड़े खराब हो जा रहा है क्योंकि लोग नहीं आ रहे खरीदने के लिए। बहुत ही कम लोग हैं जो पहले की तरह एक मुश्त खरीदारी कर रहे हैं। हम लोगों से भी बात करने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से वो अपनी सारी चीज़ें मैनेज कर रहे हैं, किस तरह से वो शिमला मिर्च जो कि बता रहे हैं कि एक सौ बीस रुपये किलो हो गया है, हमारे सामने आप देख सकते हैं खरीदारी कर रहे हैं। सर, सब्जियां तो काफ़ी महंगी हो गई हैं, काफ़ी प्रभावित हो रहा होगा घर का सारी चीज़।
हाँ जी हाँ जी। टमाटर ढाई सौ रुपये धरी हो गया है, जो साठ रुपये किलो था, इतना महंगा हो गया। सौ रुपये शिमला मिर्च किलो हो गया है। लोग कैसे करेंगे ऐसे? पेट्रोल का बढ़ता रेट तो बढ़ाइए, पता ही आपको, हर चीज़ महंगाई ज़्यादा हो गया है।
तो ये बताइए, पहले की तरह आप लोग खरीद पा रहे हैं इकट्ठा जैसे?
पहले के नहीं मैम, पहले एक किलो खरीदा, आधा किलो खरीद रहे हैं, पचास रुपये दिया आधा किलो शिमला मिर्च का।
अच्छा, शिमला मिर्च आधा किलो पचास में मिला।
हाँ जी, सौ रुपये किलो हो गया है आज के रेट में।
तो काफी मतलब घर प्रभावित हुआ है आपका, अर्थव्यवस्था घर की।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत।
सर मैं देख पा रही हूँ आप भी खरीदने के लिए आए हैं सब्जियां, काफी महंगी हो गई हैं सब्जियां, काफी गड़बड़ हो गई होगी अर्थव्यवस्था जो घर की है,
अगर यहाँ पे ये रेट बिक रहा है तो जो देखो जो घर में है, जो हमारे डिपो हैं कुछ है वहाँ पे तो उससे डबल रेट है, वहाँ पे डबल रेट है। अगर यहाँ पे शिमला सौ रुपये बिक रही है तो वहाँ डेढ़ सौ एक सौ साठ रुपये मिलेगी। ये तो बहुत मुश्किल हुआ पड़ा है।
यानी कि बजट जो है वो घर का खराब होने लगा है सब्जियों की।
बिल्कुल जी, बिल्कुल जी, तेल तेल बढ़ गया, सारा कुछ बढ़ गया, अब क्या किया जाएगा देखो।
तो देखिए ये लोगों की भी शिकायतें हैं। एक तरफ दुकानदार बता रहे हैं कि कीमतें बढ़ने से ना सिर्फ उन्हें नुकसान हुआ है क्योंकि लोग पहले से कम आ रहे हैं, बल्कि जो लोग खरीदने के लिए भी आ रहे हैं वो लोग भी बता रहे हैं कि किस तरह से सारी चीज़ों ने घर का बजट खराब कर दिया है, क्योंकि एक सौ बीस रुपये है शिमला मिर्च, साठ रुपये किलो प्याज है, साठ रुपये किलो टमाटर है। इस तरह की स्थिति है कि लोगों के लिए घर की चीज़ें लेना मुश्किल हो गया है। दाल महंगे है, सब्जियां भी महंगी हो गई हैं। एक तरफ डीजल पेट्रोल गैस सिलेंडर की मार तो लोग झेल ही रहे थे, अब सब्जियों को खरीदने के लिए भी लोगों को दस बार सोचना पड़ रहा है। कैमरा पर्सन वरुण कुमार के साथ Nivedita Shandilya, A B P news Delhi.
A B P news आपको रखे आगे।